जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पे रोया नहीं करते। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास 11th के स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी दोस्तों कि आप सभी के लिए जैक के द्वारा मॉडल सेट जारी कर दिया गया है। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जैक के द्वारा ऑफिशियली जारी English Core का मॉडल सेट 1 का कंप्लीट सॉल्यूशन देने वाले हैं, वो भी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ बेहतर तरीके से। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, अपने सारे दोस्तों भी जमकर शेयर करें और जब भी बच्चे अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, क्योंकि अब लगातार English Core की क्लास 11th की वीडियोस अपलोड होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये जो आप लोग के लिए कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, यानी सामान्य निर्देश दिए गए हैं। आगे आप लोग को एक एक चीज यहां समझना है। ये जो आपके एग्जाम होने वाले English Core का, ये टोटल 40 मार्क्स का होने वाला है, ठीक है। और टाइमिंग यहां पे दिया गया है एक घंटा के होने वाली है, ठीक है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए यानी सामान्य निर्देश दिए गए हैं, एक एक करके हम लोग समझते हैं। Total number of question is 40। आप समझ सकते हैं कि प्रश्नों की कुल संख्या कितनी है, 40 है। Each question carries 1 mark, that means प्रत्येक जो प्रश्न आप सही करेंगे उसका एक एक मार्क्स आपको मिलने वाला है, ठीक है। 4 ऑप्शंस आर गिवन, प्रत्येक क्वेश्चंस में आपको ऑप्शंस यानी विकल्प कितने दिए जाएंगे, चार चार। Students are expected to select the most appropriate answer, विद्यार्थियों से अपेक्षा की जाती है कि वे सबसे उपयुक्त उत्तर का चयन करेंगे। All the questions are compulsory, जितने भी क्वेश्चंस है अनिवार्य है यानी कंपलसरी है। No marks will be deducted for wrong answer, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि गलत उत्तर के लिए आपके एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं काटे जाएंगे। दैट मींस आपको 40 क्वेश्चन का आता हो ना आता हो 40 के 40 बना के आना है, क्योंकि एक भी एक्स्ट्रा मार्क्स आपसे काटे नहीं जाएंगे। जितने आप सही करेंगे आपको उतना मार्क्स मिलेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं multiple choice questions, that means एक एक क्वेश्चंस का आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और उसमें से जो आंसर आपको जो ऑप्शन सही लगता है उसको आपको करना है। रीड द पैसेज, पैसेज को अच्छे से पढ़ना है। गिवन बिलो जो नीचे दिए गए हैं, और answer the question from 1 to 5। इस पैसेज को पढ़ने के बाद 1 से लेकर 5 तक जो क्वेश्चंस है वो इसी पैसेज से पूछे जाएंगे और उसका जो सटीक जो ऑप्शन है वो आपको टिक करना है। दैट मींस पैसेज से आपको 5 मार्क्स मिल जाएंगे। तो अच्छे से पैसेज को पढ़ना है, लेकिन हम लोग पैसेज को नहीं पढ़ेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग आंसर को खोज निकालेंगे, ठीक है। चलिए पहला जो क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं, सोलर, विंड, हाइड्रो इलेक्ट्रिक, ठीक है, ये सब जितने भी बायोमास, ये सब किसका एग्जांपल्स है, ठीक है। देखिए जब फर्स्ट क्वेश्चन होगा ना तो फर्स्ट पैराग्राफ में इसका आंसर खोजना है। चलिए हम लोग फर्स्ट पैराग्राफ में इसका आंसर खोजते हैं, ठीक है। देखिए थर्ड लाइन में ये सब दिया गया, दिया गया ना, थर्ड लाइन में देखिए सोलर, विंड, हाइड्रो इलेक्ट्रिक, ये जो दिया हुआ बायोमास, ये सब एग्जांपल्स किसका है, रेन्यूएबल एनर्जी का। किसका है, रेन्यूएबल एनर्जी, दैट मींस नवीकरणीय ऊर्जा का, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं रेन्यूएबल एनर्जी है कि नहीं, एकदम मिल गया। क्वेश्चन नंबर 1 का सटीक आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस तरह हम लोग पैसेज से खोज निकालेंगे। क्वेश्चन 2 चलिए हम लोग पढ़ते हैं, उसका भी हम लोग सटीक आंसर खोजेंगे। What take million of years to form are and are finite. That means आप समझ रहे हैं कि किन चीजों को बनने में लाखों वर्ष मिलियन ईयर्स लग जाते हैं और वे सीमित है। जब आप लोग क्लास टेन में पढ़े थे आप लोग जानते होंगे कि कोयला जो है वो सीमित है, एक बार खत्म हो जाएगा तो उसका दोबारा बनने में हजारों लाखों वर्ष लग जाते हैं। तो ये जो है ये आपको खोजना है। तो चलिए हम लोग खोजते हैं क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। चलिए फर्स्ट पैराग्राफ में ही खोजना है, ठीक है। तो फर्स्ट पैराग्राफ में लास्ट लाइन आप लोग देख सकते हैं, unlike fossil fuels which take million of years to form and are finite. आप समझ सकते हैं जो जीवाश्म ईंधन है ना, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, ये सब फाइनाइट यानी लिमिटेड है। अगर एक बार खत्म हो जाएगा तो मिलियन ईयर्स लगता है। तो इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, चलिए क्वेश्चन टू में हम लोग जो है उसका सटीक आंसर देख सकते हैं, फॉसिल फ्यूल्स, जो आपको ऑप्शन में मिल गए होंगे, फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स मतलब जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोल आदि, ठीक है। ये सब बनने में लाखों मिलियन ईयर्स लग जाते हैं और ये सब सीमित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्या पूछा गया है, which of the following is are harmful air pollution, ठीक है, पॉल्यूटेंट। ये जो पूछा गया निम्नलिखित में से कौन हानिकारक वायु प्रदूषक है। तो चलिए इसका भी आंसर हम लोग खोज निकालेंगे सेकंड पारा में। देखिए सेकंड पारा में आप लोग देख सकते हैं लास्ट लाइन में लिखा हुआ है, देखिए लास्ट लाइन में लिखा हुआ ना कि air pollutants like sulphur dioxide and nitrogen oxides, ये सब हार्मफुल एयर पॉल्यूटेंट्स है। तो दो चीज मिला, सल्फर डाइऑक्साइड मिला एक तो, एक तो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, सिर्फ नाइट्रोजन नहीं मिला, नाइट्रोजन के साथ क्या है ऑक्साइड्स, एक मिला सल्फर डाइऑक्साइड। चलिए दोनों का हम लोग देखते हैं, अगर दोनों में कोई भी एक मिल गया तो हम लोग टिक कर देंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर देखिए, हम लोग को सल्फर डाइऑक्साइड मिल गया, ठीक है, नाइट्रोजन ऑक्साइड नहीं मिला, सिर्फ नाइट्रोजन मिला। तो ये जो ऑप्शन डी है ये हम लोग करेक्ट करेंगे, ऑप्शन डी को सही करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, what is the one of the greatest advantage of renewable energy sources. Renewable energy sources मतलब नवीकरणीय ऊर्जा, ठीक है। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का सबसे बड़ा लाभ क्या है सभी को पता है, ये जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस होते हैं ना, ये इको फ्रेंडली होते हैं, यानी पर्यावरण के मित्र होते हैं। तो ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट होगा, it is environment friendly. ये तो आप आसानी से टिक कर देंगे, लेकिन हम लोग पैसेज में खोजेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग पैसेज में सेकंड पारा में देखेंगे, ठीक है। सेकंड पारा में आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है कि one of the main advantages of renewable energy is that it is environment friendly, यही हम लोग टिक कर दिए। तो इस तरह हम लोग को पैसेज से आसानी से खोजना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है अपने से करना है, ठीक है, अपने से थोड़ा सा अगर आप लोग को वर्ड पावर जो है स्ट्रांग है तो आप आसानी से खोज देंगे कि which of the following means the same as generate from the passage, यानी निम्नलिखित में से किसका अर्थ जो है जनरेट के समान लगता है। तो जनरेट मतलब क्या होता है, प्रोड्यूस करना। क्या करना है, जनरेट मतलब होता है प्रोड्यूस करना। तो हम लोग ऑप्शन बी को टिक कर देंगे, produce is the correct answer. चलिए क्वेश्चन जो सिक्स है यहां पर आप लोग को राइटिंग सेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन 6 में पूछा गया है ये जो एब्रीविएशंस है, ठीक है, एब्रीविएशंस का हम लोग फ्रीली यूज करते हैं, एकदम धड़ल्ले से हम लोग स्वतंत्र रूप से यूज करते हैं किसमें, तो जब हम लोग एब्रीविएशंस करेंगे ना दोस्तों तो हम लोग नोट मेकिंग में इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। सर नोट मेकिंग क्या होता है, एब्रीविएशंस क्या होता है, आप लोग समझाते हैं। एब्रीविएशन मान लीजिए कोई एक वर्ड ले लेते हैं एजुकेशन, क्या ले लेते हैं, एजुकेशन। तो एजुकेशन को हम लोग लिखेंगे शॉर्ट फॉर्म में ई डी यू, ठीक है, और एक तो डॉट दे देंगे, तो ये हो गया शॉर्ट फॉर्म। तो नोट मेकिंग में हम लोग एब्रीविएशंस का इस्तेमाल करते हैं। अब मान लीजिए एक पैसेज दिया हुआ है, क्या दे दिया है, पैसेज, ठीक है, 240 वर्ड्स का पैसेज दे दिया है। अब आपको बोलेगा नोट्स बनाइए, तो क्या आप 240 लाइन को लिखिएगा? नहीं लिखिएगा ना, आप शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट लगाइएगा, 1 नंबर पॉइंट एक दो वर्ड, 2 नंबर पॉइंट एक दो वर्ड, इस तरह करके आप अपना नोट में नोट्स बना लीजिएगा जो आपके एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। यानी नोट मेकिंग से रिलेटेड दो चार चीज आप लोग याद करके जाइएगा। Notes should be short, notes कैसा होना चाहिए, शॉर्ट फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। एक चीज आप लोग याद रखिएगा। In note making we should avoid long sentences. कभी भी सेंटेंसेस का इस्तेमाल नोट मेकिंग में नहीं किया जाता है। Notes are not written in sentences, ये पॉइंट याद रखिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नोट्स कैसा होता है, नोट्स जो होता है वो शॉर्ट होता है। कभी भी हम लोग को लॉन्ग सेंटेंसेस या सेंटेंसेस का इस्तेमाल नोट मेकिंग में नहीं करना चाहिए, याद रखिएगा ना। चलिए आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 की 7 की ओर। क्वेश्चन 7 में पूछा गया है the summary of a passage contains dash. जब हम लोग पैसेज, जितना बड़ा पैसेज दिया रहता है, इस पैसेज में जो हम लोग लिखेंगे समरी लिखेंगे, इस पैसेज के हम लोग क्या लिखेंगे, समरी लिखेंगे, तो उसमें क्या शामिल होता है, तो आप सही पता है पैसेज से हम लोग क्या करेंगे, मेन आइडिया को और कीवर्ड्स को हम लोग क्या करेंगे, अलग कर लेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेन आइडिया। चलिए एक चीज समझाते हैं, पैसेज तो मान लीजिए 240 वर्ड्स का, इतना बड़ा पैसेज है, इसका आप लोग को समरी बनाना है, क्या बनाना है, समरी, यानी सारांश लिखना है छोटा करके। तो आप सही पता है 240 को हम लोग 3 से डिवाइड देंगे, कितना हो जाएगा, आठ तिया चौबीस, यानी 80 वर्ड्स। यानी अगर पैसेज 240 वर्ड्स का है तो समरी हमारा कितना होना चाहिए, 80 वर्ड्स का होना चाहिए, यानी 1/3 से ज्यादा होना नहीं चाहिए। पैसेज कितना से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 1/3, ठीक है, यानी एक तिहाई हिस्सा होना चाहिए। अगर 240 वर्ड्स का है तो 80 वर्ड्स का होना चाहिए, अगर 300 वर्ड का होना चाहिए तो 3 से डिवाइड देके 100, यानी 300 वर्ड्स का पैसेज है तो आपका समरी होना चाहिए 100 वर्ड्स को। ये दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया है, how would you address the recipient of an formal letter, ठीक है। अगर आप औपचारिक पत्र लिखेंगे यानी फॉर्मल लेटर लिखेंगे तो प्राप्तकर्ता को कैसे संबोधित करेंगे, तो हम लोग कैसे संबोधित करेंगे, देखिए फॉर्मल लेटर का सबसे बेस्ट जो होता है सैल्यूटेशन यानी अभिवादन, वो सिंपल में सर ऑब्लिक मैडम लिखा जाता है, ठीक है। ये होता है सबसे बेस्ट, क्या होता है सबसे बेस्ट। अगर अभिवादन आप लोग को यूज करना है फॉर्मल लेटर में तो सर ऑब्लिक मैडम, तो सर ऑब्लिक मैडम हम लोग को बहुत चीज में मिल रहा है, ये वाला ए, ये नहीं होगा, my dear कभी भी नहीं, ये सब इनफॉर्मल मैटर में होता है, तो ऑप्शन सी जो है हम लोग टिक करेंगे। लेकिन अगर डियर को हटा देना तो सर ऑब्लिक मैडम सबसे बेस्ट होता है। चलिए तो सर ऑब्लिक मैडम को याद कीजिएगा, अगर ऑप्शन ना मिले तो ऑप्शन सी को टिक करके आइएगा, डियर सर ऑब्लिक मैडम, ठीक है। बट सबसे बेस्ट क्या होता है, सर ऑब्लिक मैडम। और एक चीज याद रखिएगा, फॉर्मल लेटर पूछा गया ना, तो फॉर्मल लेटर किसको बोलते हैं? औपचारिक पत्र जितना भी ऑफिशियल लेटर होता है, प्रिंसिपल को जो लेटर लिखते हैं वो सब फॉर्मल लेटर होता है। और फॉर्मल लेटर की जो शुरुआत होती है, लेटर टू the editor भी फॉर्मल लेटर के कैटेगरी में आता है। तो फॉर्मल लेटर की स्टार्ट होती है, स्टार्टिंग होती है किससे? सेंडर्स एड्रेस के साथ। ये क्वेश्चन ना back to back previous years के क्वेश्चंस में भी इलेवेंथ में पूछा गया था कि फॉर्मल लेटर की जो स्टार्ट होती है वो किससे शुरुआत की जाती है, सेंडर्स एड्रेस के साथ शुरू की जाती है। फॉर्मल लेटर या लेटर टू the editor में सैल्यूटेशन के रूप में अभिवादन के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, सिंपल से सर ऑब्लिक मैडम का इस्तेमाल करते हैं। जब आपको यहाँ पर डीएल लगा हुआ तो हम लोग सी को टिक करेंगे, लेकिन सबसे बेस्ट सर ऑब्लिक मैडम होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नाइन में देखिए लेटर टू the editor से क्वेश्चन पूछा गया है, तो टेंशन मत लीजिए, एक से एक धाकड़ वीडियोस आएगा बैक टू बैक। बस इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सारे जो कॉलेज फ्रेंड्स है, ठीक है, आप लोग शेयर कीजिए, ग्रुप्स में शेयर कीजिए, ठीक है। तो letters to the editor are written for, ये जब लोग लेटर्स टू the editor लिखते हैं यानी संपादक को जो पत्र लिखते हैं वो किसके लिए लिखा जाता है, आप सही पता है, ये हम लोग संपादक के जो पत्र लिखेंगे वो पेपर में छपने के लिए, किसके लिए, पेपर में छपने के लिए, यानी न्यूज़पेपर्स के लिए लिखा जाता है, ठीक है। न्यूज़पेपर्स या मैगजीन्स के लिए लिखा जाता है, याद रखिएगा ना, न्यूज़पेपर या मैगजीन्स के लिए जो लेटर टू the editor है वो लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन आप लोग देख सकते हैं पूछा क्या गया, what should not be included in report writing. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रिपोर्ट राइटिंग के बारे में, ठीक है, कि what should not be included in report writing, report लेखन में क्या शामिल नहीं किया जाना चाहिए, तो निजी यानी व्यक्तिगत टिप्पणी जो है ना वो शामिल नहीं करना चाहिए, पर्सनल कमेंट्स को दूर रखना चाहिए नोट मेकिंग इसमें, रिपोर्ट राइटिंग में, ठीक है। तो पर्सनल कमेंट्स जो है वो करेक्ट आंसर है, व्यक्तिगत टिप्पणियां को जो है कभी भी रिपोर्ट राइटिंग में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्वेश्चन इलेवन में क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं, पूछा गया in report writing narration of the event, कोई जी घटना हुआ वो किसमें लिखा जाता है। आपसे पूछा गया है कि रिपोर्ट लेखन में जो घटना हुआ उसका जो वर्णन करेंगे वो हमेशा हम लोग किस फॉर्म में करेंगे। तो हम लोग जो है तुरंत जो घटना घट गई, मान लीजिए एक रोड एक्सीडेंट हुआ, तुरंत एक ट्रक और एक मारुति में एक्सीडेंट हुआ, उसमें ट्रक ड्राइवर तो भाग गया, मारुति में जितने सवार थे कुछ जो है वो उनकी तत्कालीन वहां पे तुरंत क्या हो गया, स्पॉट डेथ हो गया, और कुछ को पीएमसीएच ले गया पोस्टमार्टम के लिए। तो ये जो घटना हुई ताजा ताजा हुई, जस्ट हुई, लेकिन पास्ट में, ठीक है, तो हम लोग इमीडिएट पास्ट फॉर्म में लिखेंगे। क्या लिखेंगे, इमीडिएट पास्ट फॉर्म में ये घटना का वर्णन हम लोग रिपोर्ट राइटिंग में करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन ट्वेल्व आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया है कि what should the first paragraph, what should the first paragraph of an article be all about. Article जो है वो लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग होता है। क्या होता है, लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग होता है। यहां पे जो क्वेश्चन पूछा गया है कि किसी आर्टिकल का जो पहला फर्स्ट पैराग्राफ होता है वो किसके बारे में होना चाहिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है brief introduction of the topic. क्या होना चाहिए? Brief introduction of the topic, विषय का संक्षिप्त परिचय होना चाहिए। आप किस टॉपिक पे लिख रहे हैं उस टॉपिक का पहले आप लोग जो फर्स्ट पैराग्राफ में लिखेंगे उसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे। तो ऑप्शन जो वो ए है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो इंट्रोडक्शन हो गया, अब यहां पे कंक्लूजन पूछा है। देखिए फर्स्ट में हम लोग को इंट्रो लिखना चाहिए, लास्ट में हम लोग को कंक्लूजन यानी निष्कर्ष लिखना चाहिए। तो वही क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा गया है कि what can be written in conclusions in article writing, यानी आर्टिकल राइटिंग जब हम लोग लिखेंगे तो कंक्लूजन में यानी निष्कर्ष में क्या लिखा जा सकता है। तो हम लोग किसी चीज में मान लीजिए स्त्री शिक्षा पर हम लोग आर्टिकल लिखे, किस पर? वुमेन्स एजुकेशन पर हम लोग आर्टिकल लिखे, तो वुमेन्स एजुकेशन पर आगे इंट्रोडक्शन देंगे, उनके बारे में बताएंगे। लास्ट में वुमेन एजुकेशन को बढ़ावा कैसे दिया जाए, इसके लिए क्या-क्या उपाय करना चाहिए, सरकार को क्या-क्या जो है नीतियां लानी चाहिए, वो लास्ट में हम लोग लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे। यानी हम लोग लिखेंगे सजेशंस। क्या लिखेंगे? सजेशंस लिखेंगे, याद रखिए, यानी सुझाव देंगे। और साथ में इसके साथ जो रेमिडियल मेजर्स है, ठीक है, यानी उपचारी जो उपाय है वो भी लिखेंगे, यानी सजेशंस भी लिखेंगे और इसके लिए क्या-क्या उपाय है वो भी लिखेंगे। जब दोनों लगे तो आप लोग टिक करके आइए बोथ ए एंड बी दोनों, बोथ ए एंड बी दोनों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number fourteen, choose the grammatically correct sentence for the given jumble sentence. ठीक है, देखिए जंबल सेंटेंस किसको कहते हैं। जैसे आपका मान लीजिए, ठीक है, आपका नाम राम है और हम लिखेंगे Ram is a good boy. ठीक है, तो पहले हम इज कर देते हैं, फिर राम लिखते हैं, फिर ए लिखते हैं। तो इस तरह करके हम लोग स्लैश दे दे के नाम को है ना, पजल गेम खेले कभी इधर उधर कर देता है, फिर हम लोग ठीक करके बनाते हैं। उसी तरह जो सेंटेंस का जो वर्ड सब है ना इधर उधर कर दिया जाता है, उसका करेक्ट सेंस आना चाहिए, तभी हम सेंटेंस बोलेंगे। ठीक है, करेक्ट सेंटेंस कैसे होता है, तो चलिए जंबल वर्ड्स मतलब क्या होता है आप सही पता चल गया कि दिए गए जो अव्यवस्थित वर्ड्स है, वाक्य है, तो अव्यवस्थित वाक्य को आपको व्याकरणिक रूप से सही वाक्य बनाना होगा, इसमें करेक्ट सेंस होना चाहिए। तो ये चारों में ना आपको देखने से पता चल जाएगा कौन सही है। ठीक है, तो चारों में कौन सा सही है आप देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर देखिए बी हमको सही लग रहा है। ऑप्शन बी क्यों सही लग रहा है? सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट देंगे श्रीलंका, उसके बाद is, am, are, was, were, ये सब हेल्पिंग वर्ड्स कुछ देंगे कि नहीं देंगे, तो इज दिए। उसके बाद आइलैंड के आगे एन लगता है, इन the Indian ocean, यानी लास्ट में हम लोग जो है इंडियन ओशियन लिखेंगे। करेक्ट सेंस आना चाहिए, यानी जब हम इस सेंटेंस को चूज किए तो इसका पीछे कुछ जो है सही सेंस आना चाहिए। बाकी देखिए ना, an island is in Sri Lanka, ये विचित्र सा लग रहा है, In the Indian Ocean is Sri Lanka an island, ये भी हमको विचित्र लगा। Sri Lanka is the island in an Indian, हमको ठीक नहीं लगा। अच्छा ये क्यों लगा? ऑप्शन बी, तो श्रीलंका इज एन आइलैंड, तो श्रीलंका सब्जेक्ट ले लिए, इज हम लोग हेल्पिंग वर्ड ले लिए, उसके बाद एन लगाए, उसके बाद आइलैंड लगाए, इन द इंडियन ओशियन, यानी श्रीलंका जो है वो हिंद महासागर में एक आइलैंड है, एक द्वीप है। तो ये जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट आंसर है। आगे सेम टू सेम यही क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर 15 में, थोड़ा सा चेंजेस है कि choose the grammatically correct sentence for the given jumble sentence, ठीक है। तो जंबल सेंटेंस जो है दो दो दिया गया, यानी क्वेश्चन नंबर 14 और क्वेश्चन नंबर 15 में जो है वो वर्ड्स को इधर उधर करके रखा गया है, आपको उसको व्यवस्थित रूप से एकदम सजा के लिखना है जिससे करेक्ट सेंस आना चाहिए, वही सेंटेंस करेक्ट होगा। तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए वर्ड स्लैश ये जो ऑब्लिक देखिए इज लिखा है, उसके बाद ग्रेटेस्ट लिखा है, इन लिखा है, वर्ड लिखा है, तो इसको हमको सजाना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हम लोग टिक करेंगे ऑप्शन ए को, क्या को? ऑप्शन ए, क्योंकि आगे हम लोग नाम देंगे, ठीक है, आगे हम लोग क्या देंगे, नाम यानी सब्जेक्ट देंगे, उसके बाद इज लगाएंगे। आप सही पता है ई एस टी वर्ड है, ई एस टी वर्ड मतलब क्या होता है, सुपरलेटिव डिग्री, उसका पहले दा लगना चाहिए, ठीक है। तो Shakespeare is the greatest dramatist in the world, ये सेंटेंस अच्छा लग रहा है। Shakespeare is the greatest dramatist in the world, that means जो शेक्सपियर है, विलियम शेक्सपियर दुनिया के सबसे महान नाटककार है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये सही हो गया, Shakespeare is the greatest dramatist in the world, ठीक है। जैसे मान लीजिए I love India, I love India लिखे, अब इसको दिया जाएगा, लव को आगे कर देगा, आई को पीछे कर देगा, इंडिया को बीच में रखा है, तो आपको सजा के लिखना है, इस तरह करके करना है। तो इस तरह करके जंबल जो सेंटेंसेस है आपको दिया जाएगा, तो इस तरह करके आपको सही करना है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 16 आप लोग देख सकते हैं, bread and butter dash our daily breakfast, ठीक है। तो हम लोग ब्रेड और बटर जो है हमारा दैनिक नाश्ता है, ठीक है, है। तो आप लोग सोचेंगे सर यहां पर बीच में एंड आ गया, एंड मतलब दो चीजों को जो जोड़ता है, जैसे राम एंड मोहन जोड़ते थे ना, Ram and Mohan are my friends, तो दो चीज एंड देखते थे आप लोग आर को टिक कीजिएगा, अधिकतर बच्चे आर टिक करेंगे, मुझे पता है सभी बच्चे एंड देखकर आर टिक करेंगे, लेकिन एक चीज जो है आपको सेंस रखना, आपको दिमाग रखना है कि जो ब्रेड के ऊपर में बटर लगा के खाया जाता है, that is bread और बटर जो है वो एक चीज है, और एक चीज के साथ कभी भी आर नहीं लगता है, सिंगुलर के साथ कभी भी आर नहीं लगता है। आर किसके साथ लगता है? प्लूरल के साथ। वेर किसके साथ लगता है? प्लूरल के साथ। तो आर भी नहीं होगा, वेर भी नहीं होगा, हैज तो लगेगा ही नहीं। हैज have आप सही पता है कि I have a pen, मेरे पास है, वो चीज के लिए हैज और हैव लगता है। लेकिन यहाँ पे जो है कि ब्रेक ब्रेड और जो बटर है वो मेरा डेली का ब्रेकफास्ट है। तो ब्रेड के ऊपर में जब बटर जेम लगा के हम लोग, अच्छा यहां पर ब्रेड एंड जेम भी हो सकता था, तो ब्रेड और बटर जो है वो एक चीज है, तो एक चीज है तो एक चीज यानी सिंगुलर है तो इज लगाएंगे। आप लोग ब्रेड चॉप खाए हैं? ब्रेड चॉप ब्रेड चॉप खाएं, इस तरह आकार का ब्रेड चॉप होता है, ठीक है। तो ब्रेड प्लस चॉप, यानी ब्रेड में देखिए बेसन प्लस आलू सब है, लेकिन चीज तो एक ही है ना, तो ब्रेड चॉप के साथ भी हम लोग इज लगाएंगे, याद रहोगे आपका जो ये है डाउट है वो क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। I fell when I dash the road, मैं गिर गया जब मैं सड़क पार कर रहा था, ठीक है। तो सड़क पार कर रहा था, रहा था, ये जो है ये सब क्या हो जाएगा, वाज प्लस भी फोर लगेगा। तो आप सही पता है, मैं गिर गया था जब मैं रोड पार कर रहा था, तो I was crossing था बोला गया ना, अगर तो यहां पर था क्या क्या हो गया, वाज क्रॉसिंग, याद रखिएगा। I fail, मैं गिर गया था जब मैं रोड पार कर रहा था, when I was crossing the road, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। क्वेश्चन नंबर 18 आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया है, you dash leave now if you wish, आप अभी जा सकते हैं अगर आपकी इच्छा है, ठीक है। तो इच्छा जब भी आ जाए, विश जब भी आ जाए तो मे लगेगा, क्या लगेगा, मे लगेगा। अच्छा सर, मे का इस्तेमाल हम लोग कहां कहां करते हैं, चलिए आपको बता देते हैं। मे का जो हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं, जितनी भी आशीर्वाद है, देखिएगा बोलता नहीं मे you live long बोलते हैं ना, भगवान आपकी मनोकामना पूरी करे, ठीक है, फलो फूलो, ठीक है, गॉड ब्लेस you, तो ये मे गॉड ब्लेस you, तो हम लोग इस सब में जितना आशीर्वाद है ना उसमें मे लगाते हैं। अच्छा सर, मे मतलब क्या होता है, 50%, याद रखिएगा, ठीक है। भगवान जो है आपकी मनोकामना पूरी करे, यानी मेरे तरफ से कुछ नहीं, हम खाली इतना बोल दिए भगवान, अब भगवान करेगा, ठीक है। अगर भगवान कर सकते हैं तो 50% चांसेस है, अब 50% ना भी है। तो ऐसा चीज हम लोग रेन में भी देखते हैं, रेन, रेन यानी बारिश, आज बारिश हो सकती है, हो सकती है, हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, यानी 50% चांसेस है। तो 50% चांसेस में हम लोग मे लगाते हैं। जितनी भी आशीर्वाद हैं, जितनी भी विशेष हैं, उस समय हम लोग मे का इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन 19 में पूछा गया डैश you swim, क्या आप तैर सकते हैं? तो क्या लगाएंगे यहां पे, यहां पर हम लोग लगाएंगे 110% कैन। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया, क्या मान लीजिए एक डैम है, ठीक है, या कोई एक तालाब है, ठीक है, कुछ चीज डूब गया उसमें, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या आप तैर सकते हैं, तो आप की बोलिएगा I can, मैं तैर सकता हूं, तो तुरंत जाके जंप देने बोलेगा, हाँ ये बच्चा तैरने सकेगा इसलिए यहां पर जाके इसको जंप होना चाहिए। या फिर आपको नहीं आता तो आपको 110% बोल देना चाहिए I can't, यानी मैं नहीं सकूंगा। अगर 50-50 वाला बोलिएगा ना तो आप भी साथ में डूबिएगा, यानी आपका ऊपर भरोसा नहीं है। तो 50-50 वाला में तो कैन लगता नहीं है, कैन मतलब 100% आता है तो बोलो I can, नहीं आता तो बोलो I can't. Clear? I can swim मतलब मुझे 110% जो है वो स्विम करना यानी तैरना आता है। I can't swim मतलब मुझे 110% जो है स्विमिंग नहीं आता है। तो मैं मैं यहां पर नहीं लगाना है। स्विमिंग का बात हो गया, जैसे मान लीजिए मेरा दोनों पैर ठीक है तो I can jump, मुझे इंग्लिश पढ़ाना आता है ना, I can teach English. Can मतलब 100% सही होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 20।
क्या पूछा गया है? The big girl in the poem a photograph refers to. आप सही पता है ये फर्स्ट पोएम है, ए फोटोग्राफ जो है आपके बुक का पहला ही पोएम है, ठीक है, नोट कीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज मैं बताने वाला हूं। ये फोटोग्राफ जो आप लोग का जो बुक का फर्स्ट पोएम है जिसके पोएट का नाम है सैली टॉल्सन, याद रखिएगा सैली टॉल्सन जो है ए फोटोग्राफ पोएम के कवित्री है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पोएम है ए फोटोग्राफ, यानी एक फोटो का जिक्र किया गया है जिसमें एक बड़ी लड़की है और उसका हाथ पकड़ के दो गो छोटी लड़की है, ठीक है, यानी एक फोटो फ्रेम, फ्रेम में तीन लड़की का जिक्र किया गया है, एक बड़ी लड़की और दो छोटी छोटी लड़की हाथ पकड़ी हुई। तो यहाँ जो बड़ी लड़की है वो कौन है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। आप समझ गए ना, एक फोटो फ्रेम है, एक कार्डबोर्ड है जिसमें तीन लड़कियां दिखाई गई है। तीन लड़की में सबसे बड़ी लड़की के यहाँ जिक्र हुआ है the big girl. The big girl in the poem a photograph refers to. तो ये जो पोएम में जो कार्डबोर्ड है, फोटो फ्रेम है, उसमें सबसे बड़ी जो है गर्ल है वो कौन है? तो आप सही पता है वो और कोई नहीं, वो कवित्री की अपनी मम्मी है, पोएट्स मदर, ठीक है, जिनका उम्र उस टाइम जो है 12 साल का हो रहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। 21 में आप लोग देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन क्या पूछा गया है, the laburnum top, ये भी फेमस पोएम है, ठीक है, पढ़ाएंगे, बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग पोएम है, ठीक है। The laburnum top जो है आप लोग के बुक का सेकंड पोएम है, ठीक है। और इसके जो ये the laburnum top जो है ना, एक विशाल पेड़ है, याद रखिएगा, एक विशाल पेड़ है, लंबा सा पेड़ है, तो लंबा सा पेड़ है तो टेढ़ है, पेड़ है तो टेढ़ है, तो इसको लिखा कौन है? Ted Hughes. कौन लिखा है? Ted Hughes. Huge मतलब होता है विशाल, तो विशाल पेड़ है यानी टेढ़ है, और टेढ़ को लिखा है, ये पेड़ के बारे में टेड लिखा है तो टेड ह्यूज लिखा है। तो the laburnum top के जो कवि है उसका नाम है टेड ह्यूज यानी पेड़ ह्यूज, टेड ह्यूज माने पेड़ ह्यूज, यानी पेड़ विशाल है तो ये पॉइंट भी विशाल है, तो विशाल पॉइंट का नाम क्या है? टेड ह्यूज, याद रहेगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है कि which month of the year has been mention in the poem the laburnum top, यानी the laburnum top कविता में किस महीने का उल्लेख किया गया, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो जब आप लोग पोएम पढ़िएगा ना तो वहां पर येलो सनलाइट का जो है, सितंबर का जो येलो सनलाइट है वो यूज किया गया है, ठीक है। तो सितंबर महीना का जिक्र किया गया है तो आप लोग टिक कीजिएगा सितंबर, ऑप्शन सी। अगर आपसे पूछेगा कि मॉर्निंग का यूज हुआ है ना आफ्टरनून का यूज हुआ है नाइट का, तो आप लोग जब पोएम पढ़िएगा ना तो आफ्टरनून का यूज हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर महीना पूछ दिया है, लेकिन आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि कौन सा पहर का यूज किया गया है, दोपहर का समय का यूज किया गया यानी आफ्टरनून का यूज किया गया। जब आप लोग पोएम पढ़ाएंगे ना तब आप बताएंगे। इस पेड़ में एक पक्षी का जिक्र किया गया, उस पक्षी का नाम है गोल्ड फिंच। क्या नाम है? गोल्ड फिंच, याद रखिएगा, इस पंछी का जिक्र किया गया, ठीक है। चलिए जब आगे पढ़ेंगे तो क्लियर कर देंगे। आगे जो क्वेश्चन नंबर 22 आप लोग देख सकते हैं, in the poem the voice of the rain which of the following is personified. चलिए ये जो the voice of the rain देख रहे हैं ये भी एक कविता है, आप ही लोग के बुक का तीसरा पोएम है, थर्ड पोएम का नाम ही है the voice of the rain.
रेन यानी वाटर, बारिश, ठीक है, तो वाटर है डब्ल्यू डब्ल्यू याद रखिएगा इसको, क्या रखिएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू। अच्छा डब्ल्यू डब्ल्यू क्यों? क्योंकि इसके पोएट का नाम है वाल्ट व्हिटमैन। क्या नाम है? वाल्ट व्हिटमैन, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू। अच्छा डब्ल्यू डब्ल्यू क्यों याद किए? जो रेन होता है ना उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पानी, वाटर, तो डब्ल्यू से वाटर एंड वाटर, बारिश होगा तो वाटर वाटर हो जाएगा ना, पूरा भर जाएगा वाटर वाटर, तो इसको याद रखिएगा वाल्ट व्हिटमैन इसके कवि का नाम है। तो यहां पे जो क्वेश्चन पूछा गया है, in the poem the voice of the rain which of the following is personified, ठीक है, यानी इस कविता में the voice of the rain में निम्नलिखित में से किसका मानवीकरण किया गया, किसको पर्सनिफाइड किया गया। तो यहीं पर आपको दिखाई दे रहा पोएम का नाम में क्या है, रेन, तो बस आपको टिक करना है रेन का, किसका, रेन को जो है वो पर्सनिफाइड किया गया। सबसे इंटरेस्टिंग चीज यहां पर मानवीकरण क्यों किया गया है, कवि जो है ना रेन से फर्स्ट लाइन में क्वेश्चन पूछता है, क्या पूछता है, who art दो, यानी who are you, तुम कौन हो। वो जो गिरती हुई जो बारिश की बौछार है ना, उनसे कवि क्वेश्चन पूछता है कि who art thou, that means who are you, तुम कौन हो। तो सबसे स्ट्रेंज चीज, सबसे विचित्र चीज, ये जो वॉइस ऑफ the rain है ना, that means rain की आवाज, तो ये आवाज बन के आती है जब क्वेश्चन उनसे पूछता है who art दो, तो उनका रिप्लाई दिया जाता है। ये रेन जवाब देते हैं कवि को कि I am the poem of the earth. क्या बोलती है, I am the poem of the earth, मैं इस धरती की कविता हूं। ये चीज सुन के जो है कवि ना आश्चर्य होते हैं कि गिरती हुई बौछार जो है मेरे प्रश्न का उत्तर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे पर्सनिफाइड किया गया है किसको, रेन को। याद कर लीजिएगा, जब पढ़ाएंगे तो बेहतर ढंग से पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लेना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग 23 नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। One can finds one's lost childhood in dash, यानी कोई भी अपना खोया हुआ जो बचपन है वो कहां पा, पा सकता है। तो जो खोया हुआ बचपन है, देखिए कभी-कभी छोटे-छोटे बच्चे को देखेंगे खेलते हुए तो याद रहेगा कि हम भी बचपन में ऐसे खेलते थे। तो कहीं ना कहीं जो बचपन है तो वो बचपन में ही देखने को मिलता है, ठीक है, बचपन में देखने को नहीं मिलता है। बचपन जो है वो बचपन में देखने को मिलता है, पचपन की उम्र में देखने को नहीं मिलता है। यानी किसी बूढ़ा को देखेंगे तो उसमें हम लोग का बचपन, खोया हुआ बचपन देखने को नहीं मिलेगा। बचपन बचपन में देखने को मिलता है, पचपन में देखने को नहीं मिलता है। तो याद रखिएगा, खोया हुआ जो बचपन है वो किसी ना किसी चाइल्ड के फेस में देखने को मिलता है, किसी ना किसी चाइल्ड के फेस में देखने को मिलता है। लेकिन आप लोग जो है ना, अभी JAC की तरफ से जो क्वेश्चंस का लेवल है वो हार्ड कर दिया गया है, ट्वेल्थ वाले को परेशान करके रख दिया गया है। इस तरह फेस ऑफ चाइल्ड नहीं मिलेगा, आपको दिया रहेगा इन्फेंट। क्या? Infant, I N F A N T, ये इन्फेंट याद कर लीजिए। इन्फेंट मतलब होता है शिशु। क्या होता है दोस्तों? शिशु, ठीक है। आप लोग तो चाइल्ड मतलब बच्चा जानते हैं, लेकिन आप लोग याद करके जाइए क्योंकि पोएम में एक लाइन जिक्र किया गया है, इन्फेंट्स के फेस में मिलता है, यानी शिशु के जो चेहरे पर चाइल्डहुड खोया हुआ बचपन देखने को मिलेगा। तो ये इन्फेंट वर्ड को याद कर लेना है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के चौथा पोएम यानी चाइल्डहुड से लिया गया है, जिसके पोएट का नाम है मार्कस नेटेन, ठीक है। मार्कस नेटेन जो है वो इसके पोएट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मार्कस, पोएट का नाम है मार्कस, यानी हम लोग बचपन में मार खाते थे कस कस के, याद रखें ना, हम लोग बचपन में जो है मार खाते थे कस कस के, ठीक है, तो याद रखिएगा इनके पोएट का नाम की ये ट्रिक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। According to the poem father to son who speak like strangers. देखिए ये भी आप लोग का पोएम है, ठीक है, इस पोएम का नाम है फादर टू सन, ठीक है। तो फादर टू सन कविता में कौन एक दूसरे से अजनबियों की तरह, स्ट्रेंजर्स की तरह बात करते हैं। तो कभी-कभी याद रखिएगा ना, पोएम का नाम ही का आंसर भी होता है। तो जैसे यहां पर फादर टू सन है, यानी बाप बेटे जो है वो स्ट्रेंजर्स की तरह बात करते हैं, विचित्र सा, ठीक है, एकदम अजनबी की तरह से। तो ये ऑप्शन जो आपको फादर एंड सन दिखाई दे रहा है ऑप्शन ए में, उसी को टिक करके आना है। तो फादर टू सन के पोएट का नाम भी याद कर लीजिएगा, एलिजाबेथ जेनिंग्स, ठीक है। इस पोएम में मॉडर्न वर्ल्ड को दिखाया गया है, मॉडर्न वर्ल्ड के रिलेशनशिप को दिखाया गया है, जनरेशन गैप को यानी पीढ़ी दर पीढ़ी जो अंतर है उसको दिखाया गया है। जब पढ़ाएंगे अच्छे से पढ़ाएंगे, क्योंकि टाइम भी तो नहीं है। आपका जो पहला एग्जाम है वो English Core का है, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग का अगर डिमांड हो, आप लोग अगर चाहते हैं मेरे साथ इंग्लिश पढ़ना, कौन कौन बच्चे चाहते हैं मेरे साथ इंग्लिश पढ़ना, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जितने बच्चे देखेंगे उस बच्चों का जो कमेंट्स देखकर मैं जल्द से जल्द क्लास 11 का भी English Core का एक से एक धाकड़ वीडियोस चैप्टर बाय चैप्टर लाने की कोशिश करूंगा। जो जो मेरे साथ जुड़कर English Core का तैयारी करना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्या पूछा गया है, Why did the author's grandmother company to his school. चलिए ये क्वेश्चन घुमा के पूछा गया। अगले साल जो है पिछले साल अजीब तरह से क्वेश्चन पूछा गया था, इस बार थोड़ा सा घुमा के पूछा गया। दोनों को समझते हैं कि why did the author's grandmother accompany to his school, यानी लेखक की जो दादी है उसके स्कूल क्यों जाती है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। ये जो चैप्टर मैंने डिटेल में कराया है, ठीक है, ऑलरेडी अपलोड किया गया है, टेंशन नहीं, देख लीजिएगा, नहीं तो आप लोग इंस्टाग्राम आईडी में जाकर मुझे अनिमेश सर लिखकर फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अनिमेश सर लिखिएगा, आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं इस नाम से सर्च करके, A N I A N I M E S H, ठीक है, अनिमेश सर, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप लोग इस नाम से मुझे सर्च करके फॉलो कर लीजिएगा। आप वहां जाकर मुझे फॉलो करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया है कि लेखक की दादी उसके स्कूल क्यों जाती थी, तो क्यों जाती थी आप लोग बता देते हैं। ये लेखक की जो दादी है थोड़ी सी एजेड है, ठीक है, एज हो गया है, तो एज होने के बाद जो दादी लोग होता है वो अक्सर कहाँ जाया करती है, मंदिर, ठीक है। तो जरूर स्कूल के साथ क्या अटैच था, मंदिर जो है वो अटैच था। तो ऑप्शन जो ए है वो हम लोग टिक करेंगे, ठीक है, because it was attach to the temple. मान लीजिए सामने स्कूल है, गांव के स्कूल, उसके जस्ट बगल में मंदिर है, तो लेखक की दादी उसके साथ कहाँ जाती थी, स्कूल जाती थी, क्योंकि स्कूल के जस्ट बगल में, ये हम गांव का बात करें जब विलेज में रहते थे, विलेज में जब रहते थे ना तो स्कूल और टेम्पल दोनों एक साथ अटैच थे, तो लेखक स्कूल में पढ़ते थे और दादी मंदिर में जो है स्क्रिप्चर्स पढ़ती रहती थी, ठीक है, इसलिए दोनों एक साथ स्कूल जाते थे। लेकिन जैसे ही सिटी में शिफ्ट हो गए, यानी शहर में शिफ्ट हो गए, तो लेखक की जो दादी है वो साथ साथ स्कूल नहीं जाती थी। ये अगले साल क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल कि क्यों नहीं जाती थी, क्योंकि जो लेखक है वो मोटर बस से स्कूल जाने लगे थे। तो आप सभी को पता चल गया, क्योंकि आप लोग सब पढ़े होंगे। ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के first chapter the portrait of a lady से पूछा गया है, जिसके लेखक का नाम है खुशवंत सिंह। याद रखिएगा, portrait the portrait of a lady से पूछा गया, जिसके लेखक का नाम है खुशवंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 पूछा गया the grandmother of Khushwant Singh believed that the education should be dash. ये भी वही चैप्टर से पूछा गया the portrait of a lady से, जिसके लेखक का नाम है खुशवंत सिंह। तो जो खुशवंत सिंह के दादी है, खुशवंत सिंह के जो दादी है, उनका मानना है कि शिक्षा किसके आधार पर होनी चाहिए, एजुकेशन किसके बेस पर होना चाहिए, तो वो होना चाहिए, क्योंकि लेखक की जो दादी है वो एक रिलीजन बेस्ड लेडी है, यानी धार्मिक लेडी है। तो जब धार्मिक लेडी है तो वो अपने आप को जो चाहेगी एजुकेशन कैसा होना चाहिए, वो धर्म के आधार पर होना चाहिए, यानी रिलीजन के आधार पर होना चाहिए। तो ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। लेखक की दादी यानी खुशवंत सिंह की जो दादी है वो चाहते थे एजुकेशन जो है, शिक्षा जो है वो किसके आधार पर होना चाहिए, रिलीजन बेस्ड पे होना चाहिए, क्योंकि जो उनकी दादी है वो रिलीजियस लेडी है, एक धार्मिक लेडी है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्या पूछा गया है, how many years did Gordon Cook and his wife spend his honing their seafaring skills? यानी गॉर्डन कुक और उनकी पत्नी ने अपनी समुद्री कौशल को निखारने में कितने साल बिताए। समझ सकते हैं, क्योंकि इन लोग का एक एम था, ठीक है, इन लोग के कैप्टन जेम्स कुक जो रिकॉर्ड तोड़े थे पूरा समुद्री यात्रा, ये समुद्री यात्रा इन लोग दोहराने के लिए समुद्री यात्रा करना चाहते थे। तो इसके लिए समुद्र के बारे में सारा चीज है इनको जानकारी चाहिए था, समुद्री कौशल सीखना चाहिए था, सी फेयरिंग स्किल्स वो लोग सीखे थे। तो यही क्वेश्चन पूछा गया कि कितने साल लग गए सीखने में, 16 इयर्स लग गए थे। कितने? ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आप लोगों को बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज मैं बता देता हूं, वो नोट कीजिएगा। ये जो गॉर्डन कुक है ना, ये 37 ईयर्स ओल्ड एक बिजनेसमैन है, याद रखिएगा। एक जो गॉर्डन कुक है ये 37 ईयर्स ओल्ड एक बिजनेसमैन है। इसकी जो वाइफ है ना, इनकी जो वाइफ है पत्नी, उनका नाम है मैरी। क्या नाम है दोस्तों? मैरी, ठीक है, याद कर लीजिएगा, उनका नाम है मैरी। और ये जो गॉर्डन कुक और मैरी यानी दोनों पति पत्नी है, ये सैंतीस ईयर्स ओल्ड बिजनेसमैन है और ये उनका वाइफ है। इन दोनों का दो बच्चा भी है, एक जो है बेटा है और एक जो बेटी है। कभी कभी बेटा का नाम पूछा जाता है, बेटा का नाम है जोनाथन। क्या नाम है? जोनाथन, याद रखिएगा, जो छह साल का है बेटा छह साल का है, बेटी सात साल का है। बेटा का नाम है जोनाथन, जिसे जॉन के नाम से भी जाना जाता है। अब बेटी का नाम है सुजैन, जिसको सू के नाम से भी जाना जाता है। बेटी सात साल की है और बेटा छह साल का है, ठीक है। ये जो समुद्री यात्रा करेंगे ना, इसके लिए ये लोग एक नौका यानी नाव तैयार किए, जिस नाव का नाम था, याद रखिएगा, क्योंकि नाव जो है समुद्र में वेव, वेव मतलब लहर, तो जो लहर में चल ले उसका नाम रखा गया नौका का वेव वॉकर। क्या नाम रखा गया? वेव वॉकर। ये है नौका का नाम, ये है जहाज का नाम। ये जो जहाज है, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है वेव वॉकर कितनी जो मीटर है वो लंबाई थी, 23 मीटर जो है वो लंबाई थी। वजन कितना था? 30 टन वजन था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो वेव वॉकर जो नाव है उसका लंबाई कितना था, 23 मीटर, और वजन कितना था, 30 टन। ठीक है, ये सब क्वेश्चंस को आपको याद करके जाना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 28। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है 28, ठीक है, या 27, दोनों का दोनों चैप्टर 2 से पूछा गया है। We are not afraid to die if we can all be together. ठीक है, ठीक है, ये जो चैप्टर आपको देख के जाना है, अच्छे से पढ़ाऊंगा। तो ये भी क्वेश्चन 27 जो क्वेश्चन है 28 एक ही चैप्टर के चैप्टर 2 का। यहाँ पे पूछा गया who joined Gordon Cook in Cape Town to tackle the southern Indian Ocean, यानी दक्षिण हिंद महासागर से निपटने के लिए केपटाउन में गॉर्डन कुक के साथ कौन शामिल हुए। मान लीजिए जितना बड़ा समुद्री यात्रा करना है तो एक कैप्टन का चलाने से चलेगा, एक कैप्टन से नहीं चलेगा, और दो चलाने वाला चाहिए ना, और दो क्रूमैन चाहिए ना, तो दो और नाविक का जरूरत था। तो केपटाउन में और दो को नाविक, नाविक को इंग्लिश में बोलते हैं क्रूमैन, सी आर ई डब्ल्यू, याद रखिए, ठीक है, क्रूमैन एम ई एन। तो ये जो दो नाविक थे वो दो नाविक कौन थे जो केपटाउन में गॉर्डन कुक के साथ ज्वाइन हुए? तो दोनों का नाम याद रखिएगा, option D, both A and B दोनों। कौन कौन? लैरी विजिल और हर्ब सैगलर। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लैरी विजिल और हर्ब सैगलर कौन थे? ये दोनों क्रूमैन थे। लिख देते हैं spelling C R E W M E N, याद रखिएगा, इसका मतलब होता है नाविक। ठीक है, अच्छा ये जो लैरी विजिल है ना, ये अमेरिकन थे। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाएगा लैरी विजिल कौन थे? एक अमेरिकन थे। और ये जो हर्ब सैगलर है वो स्विस यानी स्विट्जरलैंड के थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन 29 आप लोग देख सकते हैं, इसका भी डिटेल वीडियो आएगा कि the tomb of King Tut was discovered by dash, यानी किंग टूट जो है कि मकबरे की खोज किसके द्वारा की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। The mummy आप लोग देखे होंगे, मम्मी जैसा लगता है देखने में। The tomb of King Tut was discovered by dash, यानी किंग टूट के मकबरे की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो याद रखिएगा हावर्ड कार्टर के द्वारा। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है, हावर्ड कार्टर के द्वारा 1922 में। कब की गई थी? तो 1922। इसको भी याद करके जाइएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है किसके द्वारा? तो हावर्ड कार्टर के द्वारा। कब की गई थी? 1922 में। ये हावर्ड कार्टर जी कौन है? ये एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट है, याद रखिएगा। कौन है? ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हैं जो 1922 में, ठीक है, किंग टूट का जो मकबरा है उसकी खोज की थी। ठीक है, कौन किया था? Howard Carter. ये जो चैप्टर 3 से पूछा गया है discovering Tut the saga continues, जिसके जो लेखक है, ऑथर है ए आर विलियम्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 30 की ओर।
क्या पूछा गया क्वेश्चन 30 में, उसी चैप्टर से ये क्वेश्चन है, the place where Egyptian kings were buried is known as. जिस स्थान पर इजिप्टियन यानी मिस्र के राजाओं को दफनाया गया था उसे क्या कहा जाता है? तो जहां पर इजिप्टियन जो किंग्स है यानी मिस्र के जो राजा लोग हैं उसको बरीड किया गया, दफनाया गया, वो जगह क्या कहलाया? आप सही पता है, the valley of Kings. ठीक है, the valley of kings is the correct answer, option D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। ठीक है, क्वेश्चन 31 में क्या पूछा गया है? The place where Egyptian kings were buried, ये तो हो गया। क्वेश्चन 31 में पूछा गया Gangadhar Pant Gaitonde was a professor of dash. ये जो गंगाधर पंत जो गायतोंडे है वो किस सब्जेक्ट के प्रोफेसर थे? ये भी क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। ये हिस्ट्री के प्रोफेसर थे। किसके प्रोफेसर थे? हिस्ट्री का। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर। ठीक है, option C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 32 क्या पूछा गया है? Where did the author go to complete the Kora. अच्छा सर, कोरा क्या होता है? मैं बता देता हूं। कोरा जो है, Kora means the holy pilgrimage to Mount Kailash, यानी कैलाश पर्वत है। ठीक है, कोरा का अर्थ होता है कैलाश पर्वत जो है कि पवित्र तीर्थ यात्रा। आप कैलाश पर्वत की तीर्थ यात्रा कर रहे हैं तो उसे हम लोग कोरा कहते हैं। तो where did the author go to complete the Kora? Kora को कंप्लीट करने के लिए वो कहां गए थे? तो माउंट कैलाश गए थे। कहां गए थे? माउंट कैलाश। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, ये चैप्टर 8 सिल्क रोड से पूछा गया है, जिनके राइटर का नाम है निक मिडिल्टन। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। What did Lhamo give the author as farewell present? अच्छा, लामो ने लेखक को विदाई उपहार के रूप में क्या दिया? ठीक है, फेयरवेल यानी विदाई के रूप में उन्हें क्या गिफ्ट दिया? तो सीप स्किन कोट दिया था। क्या दिया था? सीप स्किन कोट। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 34 की और क्वेश्चन 34 आप लोग देख सकते हैं। How many times did the author visit Mrs Darling house? Mrs Darling के हाउस में, ठीक है, ये जो ऑथर है वो कितने बार विजिट की थी? जो लेखिका है कितनी बार श्रीमती डॉलिंग के घर पर गई थी? तो दो बार। कितनी बार? दो बार। ट्विस्ट मतलब होता है दो बार। ठीक है, याद रखिएगा। ये जो क्वेश्चन है the address chapter से लिया गया है, चैप्टर 2 the address जिनको लिखी है मार्गा मिन को। अच्छा, एड्रेस है चैप्टर का नाम, तो आपसे एड्रेस पूछेगा तो एड्रेस का नाम आप लोग याद कर लीजिएगा। ठीक है, हाउस नंबर 46, क्या? हाउस नंबर 46 मार्कोनी स्ट्रीट। क्या? मार्कोनी स्ट्रीट, ये था एड्रेस का नाम। इस एड्रेस को टिक कर लीजिए, आप लोग नोट कर लीजिए कि एड्रेस का नाम क्या था, हाउस नंबर 46 मार्कोनी स्ट्रीट, यही है मिसेस डॉलिंग का हाउस। वहां पर दो बार जो है ये जो ऑथर है वहां विजिट की थी। हाउस नंबर 46 मार्कोनी स्ट्रीट ये आता है, नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 35।
The summer of the beautiful white horse, ये तो फर्स्ट चैप्टर है आप लोगों को बुक वन, बुक टू का, ठीक है। पतला वाला जो बुक है बुक टू, उसका फर्स्ट ही चैप्टर का नाम है, बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी है, पढ़ाएंगे, ठीक है। The summer of the beautiful white horse is a short story of two dash boys, ठीक है। यानी जो summer of the beautiful white horse है, ये दो बच्चों का लघु कहानी है। किन दो बच्चों का? टू अर्मेनियन बॉयज का, ठीक है। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। This story is about two Armenian boys who belong to a tribe whose hallmarks are trust and honesty. याद रखिएगा, यह कहानी दो निर्धन अर्मेनियाई लड़कों की है जो ऐसे कबीले से बिलोंग करते हैं जिनका जो पहचान है वो ट्रस्ट है और ऑनेस्टी है। That mean समझ सकते हैं ये लोग गरीब हो सकता है लेकिन ये लोग ट्रस्टफुल इंसान है, ये लोग जो है ऑनेस्टफुल इंसान है, यानी ईमानदार है और ट्रस्ट यानी विश्वासी है। इन दो बच्चों का नाम अगर पूछे तो याद रखिएगा अरम। क्या नाम था? अरम। और एक का नाम था मुराद, नोट कर लीजिएगा। इन दो बच्चों का नाम था अरम। अरम जो है वो नौ साल का था। कितना साल का है? नौ। और अरम का जो चचेरा भाई है मुराद, वो था तेरह साल का, ठीक है, याद रखिएगा। अरम नौ साल का बेटा है, बच्चा है, यानी अरम जो है ना ये नरेटर है, यही कहानी को बोल रहा है, ठीक है। तो अरम जो है मैन है, यही कहानी को बोल रहा है जो नौ साल का है, और उनका चचेरा भाई जो है जो थोड़ा सा क्रेजी है वो तेरह साल का है, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये नाइन साल का है, ये तेरह साल का, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। दो आर्मेनियन बॉयज का नाम आपको बता दिया। आगे बढ़ेंगे लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो याद रखिएगा इसको लिखा कौन है? विलियम सैरोयन, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो उसी चैप्टर से, द ब्यूटीफुल व्हाइट हॉर्स से ही क्वेश्चन है। Who was the true owner of the beautiful white horse. अच्छा, जब चैप्टर में ही देख सकते हैं आप लोग स्टोरी का नाम रखा गया व्हाइट हॉर्स, और क्वेश्चन एकदम लेलहा जैसा क्वेश्चन पूछे, एकदम एकदम इजी क्वेश्चन कि घोड़े का रंग कैसा था, तो यहीं पर चैप्टर में ही लिखा हुआ ना व्हाइट कलर का सफेद घोड़ा था। तो ये जो सफेद घोड़ा है उसका ट्रू ऑनर यानी मालिक कौन है, वास्तविक मालिक कौन है, असली मालिक जो है वो कौन है, यह आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो असली मालिक कौन है पता है आप सभी को? व्हाइट हॉर्स जो है ना, जो खो गया था, जो मुराद को मिला था, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में ये व्हाइट हॉर्स का जो मालिक था वो जॉन बैरो था। कौन था? जॉन बैरो। अच्छा, who was John Barrow? तो John Barrow was a farmer, ये भी याद कर लीजिएगा। तो हो गया क्वेश्चन थर्टी सिक्स क्लियर। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन थर्टी सेवन की ओर, ठीक है। थर्टी सेवन आप लोग देख सकते हैं, who has been telling the fortune of Mrs Pearson. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि श्रीमती पियर्सन का जो भाग्य है वो कौन बता रही है, तो मिसेस फिट्जरेल्ड जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन जो ए है वो टिक कर लीजिएगा करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये जो क्वेश्चन है आपको 37 मैं बता देता हूं, ये क्वेश्चन जो है आप सभी के जो पतले वाले बुक है चैप्टर थ्री मदर्स डे से पूछा गया। किससे पूछा गया? मदर्स डे, जिसको लिखा है जेबी प्रीस्ली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Andrew Manson was dash by profession. By profession यानी पेशे से वो क्या थे? एंड्रू मैनसन जो है वो पेशे से क्या थे? तो पेशे से वो एक डॉक्टर थे। तो ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ये जो क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया था कि एंड्रू मैनसन जो है वो बाय प्रोफेशन क्या थे, तो वो एक डॉक्टर थे, पेशे से एक डॉक्टर थे। तो चैप्टर का नाम है याद रखिएगा बर्थ। क्या नाम है चैप्टर का?
बर्थ। बर्थ चैप्टर से ये क्वेश्चन पूछा गया है। ए जे क्रोनिन जो है इसके लेखक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 39 की ओर। क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 39 में? The king lost his crown under the arch because, ठीक है, ये जो राजा ने अपने जो मुकुट है वो आर्क के नीचे खो दिया, क्योंकि जो आर्क है ना वो बहुत जो है लो यानी नीचे बनाया गया था। याद रखिएगा आर्क मतलब होता है प्रवेश द्वार, तो ये जो प्रवेश द्वार है वो बिल्कुल नीचे बनाया गया था। The arch was built too low, option जो बी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। The arch was built too low. मान लीजिए प्रवेश द्वार है वो छोटा बनाया तो क्या हो जाएगा, मुकुट टकराएगा, गिर जाएगा, खो गया, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है the tale of Melun poem से लिया गया, ठीक है। The tale of Melun city जो पोएम है जिनको लिखे हैं विक्रम सेठ, याद रखिएगा, उसी से ये क्वेश्चन पूछा गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 भी उसी से पूछा गया, उसी पोएम से क्वेश्चन पूछा गया, the tale of Melun city, ठीक है, ये एक पोएम है, इसके पोएट का नाम है विक्रम सेठ, याद कर लीजिएगा ना, विक्रम सेठ ये पोएट का नाम है, ठीक है, Vikram Seth. According to the poem the tale of Melun city who was finally hang, last में जो है किसको लटकाया जाता है फांसी में, किसको लटकाया जाता है आप सही पता है, the king को, किसको, राजा को जो है लास्ट में फांसी में लटकाया जाता है, याद कर लीजिएगा। ये तो दोस्तों आज का 40 क्वेश्चन जो जैक के द्वारा आप लोगों के लिए ऑफिशियली मॉडल सेट जारी किया गया था, उसको अच्छे से डिटेल से मैंने बताया, एक एक क्वेश्चन को बताया, कहां से ये क्वेश्चन पूछा गया ये भी डिटेल में बताया गया है। आप लोग अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सारे दोस्तों भी जमकर शेयर कीजिए, और जो भी बच्चे चाहते हैं इस चैनल के साथ जुड़कर अनिमेश सर यानी मेरे साथ जुड़कर English Core की तैयारी करना, वो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप लोग को कमेंट को देखकर, ठीक है, क्योंकि एग्जाम जो है बहुत सामने है, ठीक है, एग्जाम is attend एकदम सामने है, तो कौन कौन मेरे साथ तैयारी करना चाहते हैं जरूर बताइएगा। जमकर अपने सारे दोस्तों में शेयर कीजिए, ठीक है, सबको बताइए कि इंग्लिश का जो है यहाँ धाकड़ तरीके से तैयारी स्टार्ट होने वाली है, तो सारे अपने कॉलेज फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।